गूट मॉर्निंग पुतर जी ओल अफ यू स्वेर्दी सभाविच सारे ही प्यारे प्यारे बच्चे अंदा स्वागत है बिटा अज मिती है जी 27 अप्रेल 2000 बाई दिन है प्यारे बच्चे ओ बुद्धवार हफ़ते दा तीसरा दिन है इंग्लिश विच वेर्नस्ट्री मैं तो हड़ी अपनी रिपिंदर जीत को एटिटी टीचर गुवर्नमेंट प्रेमरी स्मार्ट स्कूल बाबाला सिंग ब्लोक एंडिस्टिक बरनाला हाजरा पुतर अज दी मॉर्निंग स्लाइड लेके शुरू कर दें बिटा आज दे विचार नाल आज दा विचार है जी किसे वी सुदार दी शुरुआत हमेशा अपने आपतों करो एवरी इंप्रोव्मेंट शुड स्टार्ट विद सेल्फ इंप्रोव्मेंट प्यारे बच्चे ओ जिन्दगी विच अग्ये वदन लई बिटा तरक्की करन लई अते खुशहाल जीवन जियों लई बहुत जरूरी है के असी अपनी स्वेपर चोल करिये खुद नू समझिये अते सुदारिये हर इंसान बिटा गलतियां दा पुतला है अगर एन्नी को गल अपन सारे समझ लईये तब बहुत मुश्कला हल हो जानगिया अपन दूसरेया नू नहीं खुद नू सुदारिये अपनिया गलतियां ठीक करिये लंग चुके समय नू अपन बदल नहीं सकते प्रन्तु खुद नू सुदार के अपनिया गलतियां ठीक करके असी अपना और वाला कल जरूर बहुत खुबसूरत बना सकते हां So, every improvement should start with self-improvement किसे भी सुदार दी शुरुवात हमेशा अपने आप तो करो Next, Knowledge and Science Our first question is What is the capital of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh दी राजतानी केडी है Its answer is Lakhnau Question number two How much time is taken to sing national anthem? राश्री गान किन्ने सम्मे विच गाया जान्दा है? राश्री गान प्यारे बच्चेओ बबंजा सेकेंड विच गाया जान्दा है Third question is Where is the main zoo of Punjab located? Punjab दा मुख चिडिया कर किते स्थित है? Its answer is Chhat Bid Question number fourth When did the Constitution of India come into force? पारत दा समिदान कदो लगू होया? पारत दा समिदान बेटा शबी जनवरी उन्नी सौ पन्जाइस विनू लगू होया? Fifth question is How many hundreds are there in one thousand? एक हजार विच किने सैंक्डे हन? एक हजार विच बिटा दस सैंक्डे हुन्दे हन? अग्य है जी आज दी बुजारत पुत ओदा चित्टा मा ओदी लाल मा रोवे पुझे बैठी पुत खेड़े हवा नाल बुझो बुझो प्यारे बच्चेओ एस दा जवाब की होया? हान जी एस दा जवाब होया? अग अते तुँ आ लस्ट वर प्रक्थिस लुझो अपर सुट् सुट्स दी outside, outside मतलब बाहर, third word is among, a-m-o-n-g among, among मतलब आपस्विच fourth word is about a-b-o-u-t about, about मतलब बारे, fifth and last word is above a-b-o-v-e, above above मतलब उपर अपने आच ती slide complete हुई बाता, take care all of you and have a great day